Hello friends, welcome back to Genius Approach. मैं हूं सुप्रिया। आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी प्रिपरेशन कर रहे होंगे। सो, आज के इस वीडियो में हम बातें करने वाले हैं कि आपसे इंटरव्यू में EVS के Theme पे कैसे कैसे क्वेश्चंस किए जाते हैं। ओके, इसके Theme पे बेस्ड कैसे क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं, क्या क्या पॉसिबिलिटी है और क्या क्या पूछे गए भी हैं। जैसे कि कॉन्ट्रेक्चुअल जो इंटरव्यू हुआ था उसमें डायरेक्टली यहाँ पे इंटरव्यू ने ऐसी ऐसी बातें रखी थी कि क्या आप बताएंगे कि आपका जो वाटर है वो Theme में आता है कि नहीं, आपका जो प्लांट्स है, एनिमल्स है, ये क्या EVS की Theme में आता है, ऐसे ऐसे करके। या फिर वो डायरेक्टली आपसे ये बात पूछते हैं कि अगर आपको EVS के 6 Theme में से किसी भी Theme पर Demo देना हो तो आप कैसे दोगे। तो उसके लिए आपको Theme पता होनी चाहिए प्रॉपरली, और आपको ये भी आइडिया जरूर होनी चाहिए कि कौन सा चैप्टर किस Theme के अंडर आता है। इन केस वो आपसे बोलते हैं कि एक चैप्टर है क्लास थर्ड की बुक में, from here to there, so can you tell me कि ये किस Theme में जाएगा। यस, तो that's why मैंने आपको बोला था कि आपको एनसीईआरटी पढ़ने की बहुत जरूरत है। जब आप एक बार एनसीईआरटी को पढ़ लोगे, स्टोरीज को जब आप समझ लोगे, तो आपके लिए बहुत इजी हो जाएगा। आप तुरंत बता सकते हो फ्रॉम here to there, इसका सेंस है ट्रैवलिंग की सारी बातें हुई थी, तो ये पहुंच गया ट्रैवल पे, है ना। कैसे हम मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट यूज करते हैं एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे जाने के लिए, इस टाइप से। तो I hope अभी आपको ये एग्जांपल समझ में आया होगा। ओके, तो ऐसे ऐसे क्वेश्चंस फ्रेम किए जाते हैं। सो क्या करना है आपको, सबसे पहले समझना है Theme के बारे में, EVS में कितने Theme दिए गए हैं, क्या है, इनके बारे में प्रॉपर आप समझेंगे। फिर मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ये बात बताऊंगी, जैसे मैंने आपके सामने क्लास थर्ड की समरी प्लस Demo की प्लेलिस्ट रेडी कर दी है, ठीक है। तो अब मैं आपको ये बात बताऊंगी कैसे आप इंडेक्स के थ्रू, ओके, मैं आपको बस इंडेक्स दिखाऊंगी, फिर मैं आपको क्लासिफिकेशन बताऊंगी कि कौन से Theme के अंडर कौन सा चैप्टर जाएगा। ओके, ताकि आपके माइंड में आइडिया हो सके। मान लीजिए आप में से किसी का फेवरेट Theme है फूड, ओके, तो आपने अपने स्टाइल से फूड को रेडी कर लिया अकॉर्डिंग टू क्लास थर्ड। समझ में आया? अब बात करते हैं फोर्थ और फिफ्थ की। तो क्या करोगे, जाहिर सी बात है आपको फोर्थ फिफ्थ के भी आइडियाज हो जाएंगे जब मैं आपको पढ़ा दूंगी, या फिर आप में से काफी लोगों ने पढ़ भी लिया होगा, तो आपको आइडिया होगा कि कौन से Theme में वो जाएगा। ओके, तो जब आप उसका यहाँ पे Demo का प्रेजेंटेशन जब आप रेडी करोगे तो आप थर्ड क्लास से काफी चीजों को मैच कराओगे। ऐसा तो नहीं है, मान लीजिए मुझे अगर पढ़ाना है सुपर सेंसेस, जो कि आपका है क्लास फिफ्थ का टॉपिक, ठीक है, तो क्या है ये सुपर सेंसेस, ये एनिमल्स के बारे में है। समझ में आया? तो ऐसा तो नहीं कि हम सीधे शुरू कर देंगे वहीं से। ओके, आप एनिमल्स के लिए बेस लोगे ना, जो कि आप लोगे पूनम्स डे आउट से। तो I hope आप समझ रहे होंगे, थर्ड फोर्थ फिफ्थ जो है तीनों बुक्स आपस में कनेक्टेड हैं, तो आपको टॉपिक्स को भी उसी हिसाब से जोड़ के समझ के तब तब पढ़ना होगा। तो अपने साइड से आप एक Theme का अच्छा सा Demo प्रेजेंटेशन सोच के जाइए कि आप कैसे Demo प्रेजेंट करोगे, इन केस वो आपको खुद से चांस दे देते हैं कि आप अपने साइड से Demo का टॉपिक लेके आप हमें Demo दीजिए, आपको किस Theme पे Demo देना है, तो तब तो ये आपके लिए बहुत गोल्डन अपॉर्चुनिटी हो गई। लेकिन अगर उन्होंने आपके सामने खुद का चैप्टर रख दिया, खुद का Theme रख दिया, तब आ जाएगी डिफिकल्टी, क्योंकि अगर आप पहले से प्रिपेयर नहीं रहेंगे तब। ओके, that's why आपको प्रिपेयर जरूर करना पड़ेगा। सो आइए समझते हैं क्या केस में Themes आती है। सबसे पहला जो Theme है।
वो आएगा आपका यहाँ पे, just wait a second, yes, तो ये है आपका फैमिली एंड फ्रेंड्स, ठीक है, जो कि अपना सबसे पहला Theme आता है। It comprises 4 सब Themes, ध्यान रखिएगा इसके अंडर खुद ही 4 सब Themes आते हैं। सो फॉर एग्जाम्पल अगर आपसे इंटरव्यू ने पूछ लिया कि क्या आप बता सकते हैं कि एनिमल्स जो है वो मेन सब Theme होता है, सॉरी वो क्या Theme होता है EVS का, तो आपके, आपको ये बातें पता होनी चाहिए कि फैमिली एंड फ्रेंड्स के अंडर आता है। क्या आता है? Plants, animals, work and play, जहां पे हमने कुछ गेम्स के बारे में सारी बातें की थी, वर्क के बारे में सारी बातें की थी, रिलेशनशिप्स के बारे में सारी बातें की थी। तो ये आपको पॉइंट जरूर याद होने चाहिए, ठीक है। जैसे आपको याद भी होगा प्लांट के लिए अगर मैं बात करूं तो हमने कुछ चैप्टर पढ़े थे जैसे कि प्लांट फेरी, ओके। फिर आपने एनिमल्स में बातें की थी पूनम्स डे आउट, फिर आपने एनिमल्स के लिए पढ़ा था our friends animal, आपने ये भी पढ़ा होगा, अ, फ्लाइंग हाई, जहां पे हमने बर्ड्स के बारे में बातें की थी, ठीक है। तो I hope यह सारी बातें आपको समझ में आ रही होंगी। तो ये सारी क्या हो गई, ये आपकी फैमिली एंड फ्रेंड्स के अंडर ये सारी Theme आती हैं। अब आइए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपके पास यहाँ पे सेकंड Theme, जो कि आपका फूड, ठीक है। इसको याद रखने का तरीका मैं भी आपको लास्ट में अभी समझाऊंगी। पहले समझिए फूड क्या है। अब फूड के अंडर आपको चैप्टर्स पहले माइंड में थोड़े थोड़े याद होने चाहिए। क्या क्या बातें की थी हमने, फूड स्वीट। तो इसमें बेसिकली आप बच्चों को क्या बताओगे कि फूड हैबिट सबकी अलग-अलग होती है, है ना। That is it deals with cooking and eating in the family. Of course यहाँ पे बातें क्या हो रही है कि हर किसी के घर में खाना बनाने का तरीका अलग-अलग होता है, ओके। काफी लोगों का मैच करता है, काफी लोगों का नहीं मैच करता है, हर जगह खाने का तरीका अलग है, डिफरेंट है, है ना, फैमिली डिफरेंट, कल्चर डिफरेंट। तो ये सारी बातें हमने की थी, है ना। कुकिंग करके भी एक, एक चैप्टर था आपका। फिर आपका एक फूड्स we ईट भी था चैप्टर, ओके। और एक चैप्टर था जहां पे हमने बातें कर दी सोर्सेज ऑफ फूड की, कि फूड कहाँ कहाँ से आता है, है ना, कहाँ कहाँ से हमें फूड्स मिलता है। तो हमने दो टाइप्स का बातें करी थी, एनिमल्स वाले और प्लांट्स वाले फूड की। I hope आपको याद होगा, वेजिटेरियन, नॉन वेजिटेरियन, जहां पे हमने इन सब बारे में बच्चों को बताया था। अब आगे आते हैं, this is a theme about what we, we others and animals eat etcetera. आपको याद होगा हमने ये भी बातें की थी कि एनिमल्स क्या क्या खाते हैं, उनकी भी हमने वैरायटीज की बातें की थी, ओके, ठीक है। I hope आपको रिमाइंडर, रिमेम्बर होगी सारी चीजें, ठीक है। अब आगे मूव करते हैं। तो ये हो गया आपका फूड का। तो मान लीजिए आप में से किसी का अगर फूड फेवरेट Theme है तो आप उसके हिसाब से पहले आपको छांटने पड़ेंगे चैप्टर्स कौन कौन से आ रहे हैं फूड में, फिर आप अपने Demo का, लाइक आपका Demo बहुत लंबा तो होता नहीं, आप भी जानते हो, 5 टू 6 मिनट या फिर मैक्सिमम आप 10 मिनट के लिए तैयार करके जाइए, इनकेस आपको ज्यादा बोलने का मौका मिलता है तो, है ना। जब आप 10 मिनट का याद रखोगे तो आपको 5 मिनट का दिमाग में रहेगा, ओके। तो ज्यादा याद करेंगे, ज्यादा लाइक सोच के जाएंगे, ज्यादा प्रैक्टिस करके जाएंगे, तो वहां पे थोड़ा डर लगता है, प्रेशर भी होता है, तो उस हिसाब से आपका निकलेगा, है ना। ऐसा नहीं कि बहुत ही कम तैयार कर लिया तो कुछ वहां पे याद ही नहीं है, सब कुछ भूल गए, ओके। चलिए अभी आगे यहाँ पे मूव करते हैं। अब आता है वाटर।
वाटर जो कि बहुत एसेंशियल है, इससे भी यहाँ पे चैप्टर देखिए इंक्लूड किया गया था, आपको ये याद होगा वाटर ओ वाटर, ये पहला चैप्टर था जिसमें बच्चे को वाटर के बारे में बताया गया कि हम कहाँ कहाँ यूज करते हैं। ओके, उसके बाद आपको याद होगा एक चैप्टर था इट्स रेनिंग, जहां पे हमने देखा था, है ना, वाटर के बारे में। मैं अभी आपसे बेसिकली क्लास थर्ड के ही बारे में बातें कर रही हूँ। फिर एक था ड्रॉप बाय ड्रॉप, जहाँ पे हमने बच्चों को इतना इंपॉर्टेंस बताया था कि वाटर का एक एक ड्रॉप का कितना इंपॉर्टेंस है, है ना। राजस्थान की हमने कहानी पूरी बताई थी, ठीक है, और हमने सिटीज की कहानी बताई थी, कहाँ पे कितनी दिक्कतें होती है वाटर को लेके, ये सारी बातें हमने की थी। तो आपको क्या लग रहा है कि मैंने सारी बातें याद की है? बिल्कुल भी नहीं। जब मैंने आपको पढ़ाया, जब मैंने आपको समरी दे दी, demo दे दी, तो मेरे माइंड में खुद ही चारे, सारे के सारे चैप्टर्स फीड हो गए। अब अगर अभी आप मेरे से चैप्टर का नाम बताएंगे ना क्लास थर्ड में कोई भी चैप्टर का, तो इतना मुझे आइडिया हो गया कि मैं आपको बता सकूं कि वो किस Theme के अंडर आएगा, उस पर आप कैसे demos दोगे। यही आपको भी करना है। Okay, the same thing that you have to do. क्या करेंगे, समझ सकते हैं इसमें भी क्या बातें हो रही है वाटर में। वाटर में हम जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो ये बात करते हैं इश्यूज ऑफ वाटर, ठीक है। आपको ये, ये बच्चों को बताना है कि वाटर का कितना इश्यू हो रहा है, कितना प्रॉब्लम हो रहा है, इसको हम कैसे डील करें, इसके सोल्यूशंस आप बता रहे हैं, है ना। इस पूरे चैप्टर में वाटर को सेव करना है, वेस्ट नहीं करना है, आपको री लाइक यहाँ पे रीयूज करना है, है वाटर का, ये सारे पॉइंट्स हमने कवर किए थे। रेन वाटर हार्वेस्टिंग, इन सब के बारे में बच्चों को बताया था। Okay, like the availability and conservation of water, आपको समझ में आया कंजर्वेशन ऑफ वाटर से मैंने क्या बताया, ठीक है। हार्वेस्टिंग करना, बच्चों को आप बताएंगे कि क्या मेथड्स है, कैसे राजस्थान के लोग क्या करते थे, है ना, वो टैंका बनाते थे, वाटर को सेव करते थे ताकि उनके मुश्किलों में यूज हो सके, वहां पे बारिश नहीं होती थी। तो ये सारे पॉइंट्स आपको याद रहने चाहिए, ठीक है। स्टोरी आप अच्छे से क्रिएट कर सकते हो वाटर की। अब आगे मूव करते हैं, अब आते हैं आपके फोर्थ Theme की ओर, ठीक है। फोर्थ जो आपका Theme है that is shelter. Shelter भाई बहुत जरूरी है, है ना। हमने फैमिली को देख ली, फ्रेंड्स के भी साथ रह लिए, एनिमल, फूड, वाटर सबके बारे में बातें कर ली, खाना भी खा लिया, पानी भी पी लिया, भाई शेल्टर भी तो चाहिए रहने के लिए ऑफ कोर्स, है ना। अब ये डिपेंड करता है, देखिए हर किसी का शेल्टर अलग-अलग टाइप का होता है, तो इसी शेल्टर में हमारी खुद की भी शेल्टर की बात हुई है और जितने लोग हैं, जैसे कि एनिमल्स हो गए, आपके जितने भी एनिमल्स है ना उन सब के बारे में बात हुई है। आपको याद होगा इसमें हमने एक चैप्टर किया था हाउसेस आर, आर डिफरेंट, याद है आपको कितना अलग चैप्टर था जहां पे हमने बताया था कि कितनी सारी वैरायटीज ऑफ हाउसेस है, है ना, सबका अलग-अलग घर है। जैसे कि आपने देखा था कि वेदर के हिसाब से घर अलग-अलग था, है ना। मनाली में डिफरेंट घर था, राजस्थान में अलग टाइप का घर था, दिल्ली में अलग घर था, बिल्डिंगें थी पूरी पूरी बनी हुई, है ना। तो हमने सारे के सारे demo देखे हैं ऑलरेडी, तो ये आपको इसी सबसे इंक्लूड करता है। फिर यहाँ पे बातें कर रहा था हमने अर्बन और रूरल हाउस के बारे में, है ना। आप बच्चों को ये सारी बातें बता सकेंगे कि कैसे शहर के घर अलग होते हैं, गांव के घर थोड़े से अलग होते हैं। तो ये सारी बातें आप इसमें बताने हैं बेसिकली, ठीक है। वही चीजें आ गई वैरायटी ऑफ हाउसेस, ठीक है। तो I hope ये आपको हाईलाइट होकर समझ में आ रहा होगा। अब आगे आते हैं।
शेल्टर समझ गए होंगे आप। अब बात करते हैं ट्रैवल की। ट्रैवल में आपको याद होगा मैंने आपको ट्रांसपोर्ट के बारे में पूरा पूरा बताया था, वही वाला चैप्टर जो अभी मैंने आपको पूछा, फ्रॉम हेयर टू देयर, है ना, आप एक जगह से दूसरी जगह कैसे ट्रैवल करते हो, है ना। तो इसमें आप बच्चों को सारे सारे पॉइंट्स यहाँ पे बताएंगे कि ट्रैवल करने के लिए क्या-क्या चीजों का यूज करते हैं। स्कूल सबसे अच्छा एग्जाम्पल है कि आपको स्कूल पापा कैसे लेके आते हैं, या फिर आप कैसे आते हो, वॉक करके आते हो, ट्रेन से आते हो, पापा के साथ आते हो, साइकिल से आते हो, बाइक से आते हो, है ना। आप अलग-अलग चीजें, फिर आपने बताया था समर वेकेशन का मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था। तो इससे आपके माइंड में पॉइंट्स याद रहने चाहिए कैसे आप शुरुआत कर सकते हैं demo के, ठीक है, इन सारे टॉपिक्स पे। तो इन सारे टॉपिक के demo जरूर देख के जाइएगा कैसे आप स्टार्ट करेंगे, एक बार देख के आप जरूर जाना, ठीक है। बाकी चैप्टर्स आपको देखने ही पड़ेंगे, पूरी पूरी याद करने की कोई, कोई जरूरत ही नहीं है, आप बस समझ लीजिए, आपके माइंड में फीड हो जाएगा। ऐसा कुछ याद करने वाला है ही नहीं, चैप्टर इतना इंटरेस्टिंग है कि आप पढ़ोगे ना तो आपको मजे आएंगे, ओके। फिर यहाँ पे देखिए आपको ये भी बात है, यहाँ पे ये क्या क्या करते हैं कि जो चैप्टर है ये, ये भी सजेस्ट करता है, जैसे आपने देखा होगा बहुत सारे बच्चों के पेरेंट्स का ट्रांसफर हो जाता है, तो भाई बच्चों का भी होता है ट्रांसफर, जाहिर सी बात है। जब उनका ट्रांसफर होता है तो स्कूल्स वगैरह चेंज हो जाते हैं, है ना। तो वो भी देखो एक प्लेस से दूसरी जगह जब ट्रैवल करके आते हैं तो उनका एटमॉस्फेयर, उनका एनवायरमेंट सब कुछ बदल जाता है। तो ये चैप्टर इस पे भी है, माइग्रेटिंग फैमिलीज को लेके, ओके। फिर discussion on problems they face while a new life in a new city being, समझ में आया? ऐसे भी तो होते हैं भाई, जब वो एकदम से सिटी छोड़ के अपना चेंज करते हैं तो प्रॉब्लम तो होती ही है, क्योंकि हर सिटी का, हर जगह का कल्चर थोड़ा अलग-अलग होता है। जैसे अभी हम रह रहे हैं अलग साइड में, अगर हमसे कोई बोल दे साउथ में जाके रहने के लिए तो हमें दिक्कत होगी, क्यों? क्योंकि हमें वहाँ पे लैंग्वेज नहीं सही बैठेगी, है ना। तो ऐसे ही हर किसी का अपना अपना एनवायरमेंट है। अगर साउथ वाले यहाँ पे आके के रहेंगे तो उन्हें भी थोड़ी डिफिकल्टी होगी, धीमे धीमे हर कोई एडजस्ट कर लेता है, लेकिन शुरू में डिफिकल्टी होती है। तो ये सारे बारे में ये चैप्टर है, आई होप अभी आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। अब आते हैं लास्ट Theme पे, जो कि है आपका things we make and do. ये क्या चैप्टर है भाई? इस चैप्टर में आपको क्लियरली ये बात बताया गया, आपने इतना कुछ किया तो क्या आप कोई काम नहीं करेंगे? अब काम भी तो है करना है, है ना। तो यहाँ पे बेसिकली क्या बताया गया है कि ह्यूमंस क्या करते हैं, ह्यूमंस चीजों को बनाते हैं, वर्क करते हैं, हार्ड वर्क करते हैं। तो यही सारी बातें यहाँ पे ऐड हुई है, ठीक है। We humans make things not only to meet our daily needs, है ना। हम खाली चीजों को इसलिए नहीं बनाते कि हम अपनी जरूरतों के हिसाब से उसे यूज कर सके, but also to express our self in different ways to limit, to delimit our limitations, ठीक है। अपनी लिमिटेशंस को दूर करने के लिए भी हमने यहाँ पे बहुत सारी चीजों को एक्सप्रेस किया, बनाया। तो ये सारी बातें यहाँ पे हो रही हैं, ठीक है, लाइक वर्क को लेके। अब आपको बच्चों को इसमें ये, ये बताना है कि हर वर्क इंपॉर्टेंट है, कोई भी वर्क छोटा बड़ा नहीं होता, ओके। तो ये सारी बातें यहाँ पे हो रही हैं। Then we also compliment, sorry, comprehend better when do things ourselves, ठीक है। जब हम खुद चीजों को करते हैं तो हम, हमें बहुत अच्छे से उसकी समझ होती है। तो ये सारी बातें आप बच्चों को जरूर बताएंगे, ठीक है। इसमें आप इंक्लूड कर सकते हो, जैसे अपना काम खुद करना चाहिए, ऐसे ऐसे लाइक चैप्टर्स की जब बातें आएंगी तब इसमें होगा। तो I hope अभी आपको क्लियर हो रहे होंगे मैंने आपको क्या क्या पॉइंट्स बताए। तो छह Themes आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे आप देख के जरूर जाइएगा, ओके। ओके, सो फाइनली।
Yes, so just wait a second. हाँ, okay, so finally thank you. I hope आपको अभी समझ में आएगा, इस छह थीम्स आपको क्लियर हो गए होंगे अच्छे से। अब मैं आपको क्लास थर्ड के लिए जो मैंने आपके सामने एनसीईआरटी पूरी कर दी है उसमें मैं आपको जरूर बता दूँगी कि कौन से थीम के अंडर कौन से चैप्टर्स लाई कर रहे हैं, ठीक है। तो आप उन्हीं चैप्टर्स को प्रॉपर तैयार करना। मान लीजिए किसी का मन है वाटर पे Demo देने का, ठीक है, आपने सोच रखा है कि मैं मैम मैं वाटर के थीम पे Demo देने का सोच रहा हूँ फॉर क्लास थर्ड, ओके। तो क्या करेंगे आप उन, उन, उन चैप्टर्स को जरूर देख के जाएँगे जो मैं आपको मार्क करके बताऊँगी, उसे देखेंगे और अपनी स्टोरी खुद से क्रिएट करके पहले से सोच के रखिएगा माइंड में, है ना। एटलीस्ट जब वो आपको खुद से मौका दे बोलने का तो आप वहाँ पे फिर अटको नहीं, आप अच्छे से अच्छा Demo फिर दे के आइए, है ना। अगर वो खुद से टॉपिक देते हैं हाँ तो थोड़ा चलता है कि चलिए ठीक है, थोड़ा उन्नीस बीस हो गया, कोई बात नहीं, आपने ट्राई किया, आपने बोला। बट अगर आप अपने मन का टॉपिक भी वहाँ पे प्रेजेंट कर रहे हो, उसमें भी थोड़ी प्रॉब्लम है, तो फिर अच्छा इंप्रेशन नहीं पड़ता है। ओके, सो आई होप अभी आपको समझ में आ गया होगा। इस तरीके से आपको थीम्स के अकॉर्डिंग अपने चैप्टर को तैयार करना है। ओके, सो अभी हम स्टार्ट करने वाले हैं क्लास फोर्थ का ईवीएस। अभी सॉरी स्टार्ट नहीं हो पाया, थोड़ा सा वर्कलोड जाता था। क्लास थर्ड का मैंने कंप्लीट करा दिया है आपको, तब तक आप उसे देखिए, समझे, प्रैक्टिस कर ले प्रॉपरली। और एक मैं बात बता दूँ आपको, मान लीजिए इंटरव्यूअर आपके सामने मेंशन करते हैं कि आपको फूड थीम पढ़ाना है फॉर क्लास फोर्थ, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि आप क्लास थर्ड का कुछ भी यूज नहीं कर पाएँगे। आप ही दिमाग लगाइए भैया, अगर आप शुरू कर रहे हो चैप्टर को तो सीधे तो आप फूड को लेके तो नहीं बताओगे कि ये होता है अनहेल्दी फूड, ये होता है हेल्दी फूड। जाहिर सी बात है पहले आप थोड़े से तो चैप्टर थ्री वाला लाओगे ना, मतलब क्लास थर्ड वाला। जैसे कि पहले आप पूछोगे ना कि हम बच्चों कौन कौन से खाने वगैरह खाते हैं, पहले बच्चों से आप फूड्स पूछेंगे, फूड्स की वैरायटी बताओगे, तब तो आओगे कि हाँ ये फूड अच्छा होता है, ये फूड नहीं खाना चाहिए, तो इसमें क्या फायदे होते हैं, है ना। समझ रहे हैं ना मेरी बातें आप। तो कहने का सेंस ये है कि तीनों क्लासेस आपस में इंटीग्रेटेड है, जुड़े हुए हैं ना, थर्ड फोर्थ फिफ्थ। ऐसा मत सोचिए फोर्थ क्या पूछ लिया तो खाली फोर्थ के टॉपिक बताना है, सीधे जंप थोड़े ना आप है कर देंगे वहाँ पे, तो चैप्टर थ्री सॉरी वो, वो क्लास थर्ड से रिलेटेड रहेगा। दैट्स वाई सीरीज में देखिए तो आपको बहुत आराम लगेगा और आपको खुद भी अच्छे अच्छे आइडियाज आएँगे। ट्राई क्या करना है, जब अगर उन्होंने क्लास फोर्थ मेंशन किया तो आप थर्ड का यूज तो होगा शुरू में, लेकिन आप पहुंचोगे फोर्थ पे ही सीधे, आपको फोर्थ वाले क्लास के चैप्टर्स को लेके उसको मर्ज करना होगा। तो ये आपको लाइक Demo जब मैं आपको, अच्छा ठीक है, मैं आपको ना थीम्स के अकॉर्डिंग में एक बार Demo प्रेजेंट कर दूँगी तो आपको ज्यादा समझ में आ जाएगा। ओके, अभी मैंने आपको चैप्टर्स के अकॉर्डिंग दिया है, अब मैं आपको थीम्स के अकॉर्डिंग भी Demo प्रोवाइड करूँगी और क्लास भी मेंशन कर दूँगी तो आपको बहुत ईजिली रहेगा। ओके, या फिर तीनों क्लास का मर्ज करके दे देंगे तो आपको बहुत बेहतर रहेगा। ओके, सो आई होप अभी आपको ये समझ में प्रॉपर आ गया होगा। आपको इसका ना ये जो मैंने आपको अभी पीपीटी शो की है, ये आपको लाइक मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दूँगी इसका पीडीएफ, ताकि आपको और समझना हो, अच्छे से देखना हो थीम्स के बारे में, तो आप देख सकते हैं, आप समझ सकते हैं। Okay, so thank you so much everyone, I hope ये आपको वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। Thank you.